Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. चलिए यहाँ पर इस शॉर्ट वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक कंसेप्ट जिसका नाम है theoram ऑन total probability. तो आप लोग भी हेडिंग बना लीजिए, theoram ऑन total probability. तो मित्रों एक बहुत ही ज़बरदस्त कंसेप्ट है, ये बड़ा ही मज़ेदार कंसेप्ट है और आइए इसको हम एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम से समझते हैं कि theoram ऑफ total probability कैसे लगाई जाती है। मान लीजिए कि ये हमारे पास कोई एक एक्सपेरिमेंट है, हमारे पास टोटल एक्सपेरिमेंट है जिसको हम एस बोलते हैं, और उस एक्सपेरिमेंट के अंदर हमारे पास हमारी जो इवेंट जिसे हम चाहते हैं वो है ए। ओके, ए सपोज है इंडिया का जीतना। So what is A? A is for winning of India. अब देखिए मैं आपको यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि इंडिया के विन होने में कोई एक फैक्टर काम नहीं करता है, इंडिया के विनिंग में काफ़ी सारे फैक्टर काम करते हैं। आइए उन फैक्टर्स को हम देखते हैं वो क्या-क्या हो सकते हैं। मान लीजिए इंडिया के विनिंग में ये कुछ शेयर है ई वन का। अब ई वन ने कितने रन बनाए हैं? मान लीजिए 90 रन्स। ई वन के कितने रन्स हैं? 90 रन्स। और इंडिया जो है 20 रन से जीती है। कितने रन से जीती है? 20 रन से। मतलब ई वन पूरे के पूरे 90 तो काम में नहीं आए हैं, उसके कितने रन से जीती है भाई? 90 रन से तो नहीं जीत गई अकेले उसके खेलने से। ई वन का इतना शेयर कंट्रीब्यूट कर रहा है इंडिया के जीतने में। ओके, तो यहां पर एक प्रोबेबिलिटी क्या बन गई? यहां पर एक प्रोबेबिलिटी यदि मैं डिस्कस करूं तो ये बनेगी P A oblique E one. मतलब शिखर धवन के 90 रन बनाने में इंडिया के जीतने की प्रोबेबिलिटी है कितनी? ए ऑब्लिक ई वन। हुई कि नहीं हुई भाई? ई वन के ऊपर ए है ना, पहले शिखर धवन का शतक, उसके ऊपर इंडिया का जीतना, तो प्रोबेबिलिटी क्या हो गई? P A upon E one. अगर शिखर धवन का शतक लगता है तो इंडिया के जीतने की प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई? ए अपॉन ई वन। अब चलिए नेक्स्ट बैट्समैन बैटिंग करने आता है और मान लीजिए उसकी खुद की प्रोबेबिलिटी है ई टू और उसका शेयर कितना होगा? P A oblique E two. बोलिए होगा कि नहीं होगा? तो P A oblique E two जो होगा उसका दूसरा शेयर होगा। तीसरा फिर कोई बैट्समैन या बॉलर वॉट एवर कोई प्लेयर नाम दे दो, वो बैटिंग करने आता है, बॉलिंग करने आता है, उसकी इवेंट कितनी खुद के लिए? ई थ्री, और उसका शेयर इंडिया की विनिंग में कितना है? P A oblique E three. ऐसे ही करते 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 मान लीजिए मेरे पास एनवा प्लेयर है, मे बी होंगे 9 10 जितने भी होंगे, बट मैं ई एन लेके चल रहा हूँ, तो यहाँ पर उसके पास मेरी प्रोबेबिलिटी क्या बनी? ए अपॉन ई एन। अब मैं कहूँगा टोटल ए की प्रोबेबिलिटी क्या होगी? What is, what do you mean by A? India के जीतने की प्रोबेबिलिटी क्या लिखोगे आप? फर्स्ट ई वन आया, E one multiply by P यस, आया समझ में ना? पी ए अपॉन कितना? ई वन।
तो तो इनका बस टोटल होगा ना।
क्लियर कि नॉट क्लियर? अरे भाई अभी तो पहला बैट्समैन आया ना, जीतना, इंडिया में जीतने का किसका कंट्रीब्यूशन है? खुद की भी तो probability है, खुद की भी तो probability है। जैसे मान लीजिए कि शिखर धवन 10 मैच में से 2 मैच खेलते हैं, तो उनकी खुद भी खुद की भी तो एक probability है ना कि वो खेलेगा या नहीं खेलेगा। ओके, तो पी ई वन पहले खेलने की probability, और अगर खेला तो इंडिया के जिताने की कितनी probability, बोलो यस और नो, है ना? जैसे मैच में स्टैटिस्टिक्स बन के आते हैं कि अगर धोनी का बल्ला चलता है तो इंडिया जीतता है पचासी परसेंट केसेस पे, यस और नो। तो भाई पहले खेले तो धोनी, और धोनी खुद कितने परसेंट के मैच खेलते हैं? पैंतालीस परसेंट। तो उनके खेलने की probability कितनी है? 45। और 45 खेलने के ऊपर इंडिया के जीतने कितनी है? 85। तो ये आएगा plus P E two into P A upon E two plus P E three into P A upon E three. Likewise last वाली इवेंट का क्या है? ई एन, और उसका शेयर कितना है? P A upon E N. बोलिए यस और नो, क्लियर हो गया कि नहीं हुआ? इस तरीके से ये है आपकी total probability. ये क्या कहलाता है? total probability. बोलिए आ गया समझ में? और जिसको total probability निकालनी आती है उसको बेस theoram निकालनी आ जाएगी। अब आइए देखते हैं total probability पर बेस कंसेप्चुअल एक प्रॉब्लम देखते हैं total probability पर, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि ये कैसे लगती है। तो आपके एनसीईआरटी का ही मैं एक प्रॉब्लम उठा लेता हूं, example का प्रॉब्लम उठा लेता हूं। Okay, so I am discussing about problem number <clears throat> yes example 15। Example 15 पे हम आते हैं। example 15 जो है total probability concept का एक क्वेश्चन है। ओके, तो हेडिंग बना लीजिए example 15। सो लेट्स गाइज आ जाइए क्वेश्चन नंबर 15 पे, example 15 देखते हैं। A person is has undertaken a construction job. लो भाई, एक पर्सन ने एक काम लिया है और वो काम जो है ए है कंस्ट्रक्शन जॉब का पूरा होना, कंस्ट्रक्शन जॉब का पूरा होना। A person has undertaken a construction job, the probabilities are 0.65 that there will be strike. Okay, तो probability strike, strike I can इसको सिंपल लिख देता हूं, पी स्ट्राइक इक्वल टू कितना है? 0.65।
ये ये कंस्ट्रक्शन है।
ये ए तो कंस्ट्रक्शन है, कंस्ट्रक्शन होने की probability जो भी आएगी। ओके, ए कितने, एस स्ट्राइक होने की probability कितनी?
फाइव।
0.65।
हाँ।
Clear? Probability that there will be strike is 0.65। अब भाई अगर स्ट्राइक होगी तो स्ट्राइक ना होने की probability निकाल लो, 1 minus zero point six five, how much? 0.35। आ गया जी, ये हो गया। अब आगे देखो, Zero point eight zero that the construction job will be completed on the time if there is no strike. कह रहा है अगर probability है कि कंस्ट्रक्शन जॉब कंप्लीट हो जाता है जबकि स्ट्राइक नहीं होती, मतलब स्ट्राइक के ना होने पर कंस्ट्रक्शन जॉब कंप्लीट हो जाए। ओके, तो दो पार्ट हैं इस क्वेश्चन के, एक स्ट्राइक ना होना और एक स्ट्राइक हो जाना। तो ये देखिए भाई, इसके दो पार्ट अगर आप बना लो, बनाना हो तो, एक है स्ट्राइक ना होना और एक है स्ट्राइक हो जाना। ओके, तो स्ट्राइक ना होने पर कंस्ट्रक्शन जॉब के कंप्लीट होने की प्रोबेबिलिटी में थोड़ा और क्लैरिटी देता हूं, ये लीजिए। स्ट्राइक ना होने पर चांसेस ज़्यादा होंगे, तो मैंने स्ट्राइक ना होने पर काम होने के शेयर मैंने ज़्यादा दे दिए हैं, ठीक है ना, फीलिंग आ रही पूरी पूरी। कितना है भाई साहब, स्ट्राइक ना होने पर काम पूरे होने की प्रोबेबिलिटी कितनी दे रखी है इन लोगों ने, 0.80। कितनी दे रखी है, 0.80।
ज़ीरो पॉइंट एट
और अगर स्ट्राइक हो रही है तो ये देखिए एस नीचे आ गया, मतलब स्ट्राइक हो रही है। स्ट्राइक होने पर भी काम पूरा हो जाए उसकी प्रोबेबिलिटी दे रहे हैं 0.32, 0.32। यही दो केस होंगे भैया, तो स्ट्राइक होने पर काम होगा या स्ट्राइक ना होने पर काम होगा। ये देखिए जी, ओके, तो स्ट्राइक ना होने पर काम जो है, स्ट्राइक ना होने पर काम देखिए ज़्यादा हुआ है और स्ट्राइक होने पर काम कम हुआ है, बट काम तो हुआ है ना।
हाँ
बोलिए ऐसा नो। देखिए स्ट्राइक नहीं हुई है तो काम क्या हुआ है, ज़्यादा। देखिए ज़्यादा हिस्सा इस तरफ है, और देखिए स्ट्राइक जब हुई है तो काम क्या हुआ है, कम हुआ है। देखिए केवल 32%।
हाँ
स्ट्राइक होने पर काम होने की प्रोबेबिलिटी कितनी, 32%, you can say it is 0.32। अब कह रहा है काम होने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, लो भाई काम तो होना चाहिए, स्ट्राइक हो या ना हो। आइए तो दो केस, वही शिखर धवन, तो पहला ले लो भैया स्ट्राइक हुई और स्ट्राइक होने के बाद भी काम हुआ। दूसरा केस स्ट्राइक नहीं हुई और स्ट्राइक नहीं हुई फिर भी काम हुआ। बोलिए यस और नो। तो स्ट्राइक होने के चांसेस कितने हैं भाई साहब, 0.65, और स्ट्राइक होने के ऊपर काम होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, 0.832, यस और नो, 0.32 प्लस स्ट्राइक नहीं हुई की प्रोबेबिलिटी कितनी है, 0.35, यस और नो, और स्ट्राइक ना होने पर काम होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, 0.80। बोलिए यस और नो। सो मोर बेटर आप इसको डेसिमल की फॉर्म में तोड़ लें या जो आपको करना हो कर लें। ओके, इसको आप सॉल्व करके आंसर कर लेंगे तो आपके पास इसका आंसर कितना आ रहा है, इसका आंसर आ 0.488। Okay, so this is your answer. ये कहलाती है आपकी कंप्लीट प्रोबेबिलिटी और you can say total probability.
total
आई बात समझ में ना? तो आपको यही करना है total probability में। डन। तो total probability के सारे क्वेश्चन आप लोग अगली क्लास में मुझे बना करके लाएंगे। और आपको कैसा लगा ये कंसेप्ट, कैसा लगा वीडियो, मुझे जरूर कमेंट बॉक्स पे बताइए। हमसे जुड़े रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद और आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।
लाइब्रेरी से आऊँगा।
हर्ष।
तो फिर फिजिक्स केमिस्ट्री ख़त्म करूँगा जनवरी में।
My dear. तू हो तो प्यारी प्यारी बातें अच्छी लगती। अभी खर्चा किया इस पे तगड़ा मैंने लैपटॉप पे।
हाँ क्या एस एस डी डलवाए क्या?
हाँ एस एस डी डलवाया हूँ।
हाँ उससे तेज हो जाता ना।
हाँ भयंकर तेज हो गया।
हाँ हो गया। मेरे को भी डलवानी है वो दो हजार की आई थी।
हम्म हाँ अट्ठाईस सौ की।
हाँ अट्ठाईस की ऑनलाइन उनतीस सौ कुछ करके।
हाँ। हाँ वही।
हम्म सही है
बढ़िया एस एस डी डलवाया हूँ तो साला भग रहा है बेहतरीन वीडियो बन रहे हैं हाँ।
हाँ हाँ सही है ना।
मैंने कहा खर्चा कर दें अब इस पे।
हाँ वो जरूरी है एस एस डी।
ज़रूरी है बहुत ज़रूरी है बिना उसके हो नहीं रहा।
वही मेरा भी विंडोज इलेवन की कंप्यूटर बहुत स्लो चल रहा है। हम्म, तो वही मैं भी सोचा करवा लूँ तेज हो जाएगा।
हम्म।